नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में बाजार की बात करेंगे। निफ्टी बैंक निफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल्स बताएंगे आपको। संकेत बहुत अच्छे हैं ओपनिंग के, तो अच्छी बात है हमारे लिए। आज जिस तरीके से मेटल इंडेक्स क्रैश किया है वो सिचुएशन ऐसी लग रही है ना कि सबको बेच करके भाग जाना है। आठ परसेंट नीचे एक इंडेक्स है, इसका मतलब स्टॉक्स का कितना बुरा हाल हुआ होगा वो आप खुद ही डिकोड कर सकते हो। वीडियो के लिए कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट करी, दोस्त जो चीज़ मैंने आपको पुरानी वाली वीडियो में, इससे पहले वाली, जस्ट इससे पहले वाली वीडियो में बात समझाई है, लगभग वही सिनेरियो है, कुछ अलग से भी न्यूज़ आ रही है। मैं इन सबको कवर करके कल आपको वीडियो दूंगा। स्टॉक्स पे आपको ट्रेडिंग सेटअप के हिसाब से ही ट्रेड लेना है। अभी भी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पर आपको बाई कर लेना चाहिए, लेकिन अभी भी मैं इस पॉइंट को ज़रूर कहना चाहूँगा जो इससे पहले वाली वीडियो में भी मैंने बोला था कि ये जो गिरावट है, ये जो बुरी न्यूज़ आई है उसके हिसाब से चार पाँच परसेंट बाज़ार गिर जाती, यानी कि मेटल इंडेक्स गिर जाता, तो मुझे लगता हाँ चलो ठीक है, आठ परसेंट नीचे इंडेक्स है और कल को अगर एक दो परसेंट और नीचे, तीन परसेंट नीचे और मिल गया, मतलब मेरे हिसाब से ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है। कम से कम एक पुल बैक के लिए आपको वहाँ पर ट्रेड ज़रूर तलाशने चाहिए। ध्यान इसी बात पे आपको रखना है, बिना ट्रेडिंग सेटअप के कोई भी पुल बैक पकड़ने की कोशिश मत कीजिएगा। ये मत करिएगा कि चाकू गिर रही है और उसको पकड़ने की आप कोशिश करो, ठीक है। जब भी रिवर्सल आए वहाँ पर पकड़ने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। मेटल स्टॉक्स भी रडार पे आए हैं, बात करेंगे उन पे। F I I D I S की तरफ से जो डेटा बन के आ रहा है वो अभी भी मैं पॉजिटिव ही मानूंगा इसको, भले ही ऊपर के लेवल से बाज़ार फिसली है, लेकिन डी I I ने हिम्मत नहीं हारने दी है हम लोगों को और उनकी तरफ से लगभग डेढ़ हज़ार करोड़ की खरीदारी की गई है। दो हज़ार करोड़ का माल बेचा है एफ I I ने। एज यूजुअल उनसे कुछ खास उम्मीदें रही भी नहीं है। IntraDay STOCKS नोट कर लीजिए। हिंदुस्तान कॉपर, इसने सौ के लेवल को ब्रीच कर दिया है, अब ये और गिर सकता है। अगर कल मेटल इंडेक्स टूटा तो हो सकता है इन स्टॉक्स में या फिर वेदांत पे आप नज़र रख सकते हो, ये और गिर जाए, तो ध्यान इन पे आपको रखना है। जिंदाल स्टील अगर रिवर्सल पकड़ना है तो ये one of the best bet है। चार सौ के ऊपर बहुत मज़ेदार ट्रेड आपको यहाँ पर मिलेगा। इन केस रिवर्सल आता है, मेटल इंडेक्स में आता है तो मज़ा आएगा। चार सौ के नीचे ये कमज़ोर है, तीन सौ इकहत्तर बहत्तर के आसपास फिर आप बेटर ट्रेड यहाँ पर तलाश पाओगे पॉजिटिव साइड का, ठीक है। सेल साइड का ट्रेड यहाँ पर मत एग्जीक्यूट करके आप हिंदुस्तान कॉपर में करोगे, ज़्यादा मज़ा आएगा। बाकी सेटअप पे ट्रेड लोगे तो कोई तकलीफ होने वाली नहीं है। तकलीफ़ नहीं होने वाली है इसका मतलब ये नहीं होता है कि लॉस नहीं होगा। तकलीफ़ का मतलब आप समझते हो ना, अननेसेसरी लॉस आपको नहीं होगा। जो भी चीज़ें होंगी अंडर कंट्रोल्ड हो मैनर में होंगी, ठीक है, कंट्रोल मैनर में होंगी। एस बी आई कार्ड इधर साइड बढ़िया ट्रेड मिलेगा। टाटा मोटर डी वी आर बहुत बढ़िया लेवल पे है, बढ़िया ट्रेड आपको मिलेगा। एक्सिस बैंक में आपको बहुत बढ़िया पॉजिटिव साइड का ट्रेड अभी भी पॉसिबिलिटी यहाँ पर यहाँ पर वही दिखाई दे रही है। भले ही आज बैंक निफ्टी की तरफ से परफॉर्मेंस नहीं आ पाई, लेकिन उम्मीद है उनसे बेटर। वैसे भी आज मार्केट से तो बेटर परफॉर्मेंस कम से कम थी। जिस तरीके से मेटल इंडेक्स कमज़ोर कर रहा था, अगर ना करता तो बैंक निफ्टी संभालने की कोशिश भी जो कर रहा था वो दिखाई देती। ऑन पेपर चीज़ें हमको कभी-कभी समझ में नहीं आती हैं, लेकिन होती है ना फेवर की, बस वही। एच सी एल टेक दोनों तरफ का ट्रेड यहाँ पर है। एलआईसी में काफ़ी लोगों को अभी भी तकलीफ हो रही है, लगातार चौथे दिन इवन पाँचवें दिन मैं तो कहूँगा इस ग्रीन कैंडल को भी आप रेड ही मानिए, क्योंकि नौ सौ उनचास वाला शेयर आठ सौ इकहत्तर बहत्तर पे क्लोज हुआ था, आठ सौ पचहत्तर क्लोज हुआ था, ठीक है, ये भी कैंडल रेड ही है। तो लगातार पाँच दिन तकलीफ में हैं एलआईसी के शेयर होल्डर्स। सोचिए क्या हाल हो रहा होगा। पॉलिसी होल्डर्स बेचारे नया नया खाता खोल करके आकर के एलआईसी का शेयर लेकर के सर पकड़ के बैठे हैं, क्या किया जाए। बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आई वीडियो के लिए, क्या कर सकते हैं यार। मतलब एलआईसी की पॉलिसी पता है कौन बंदा लेता है, जिसको अपने पैसे पे कोई रिस्क नहीं चाहिए। एलआईसी वालों ने उसको भी बोला भाई आओ खाता खोलो और शेयर खरीद लो, शेयर खरीद लो, शेयर गिर रहा है, क्या करें, कहाँ पर ख़रीदना चाहिए, कौन सा लेवल है, उसके लिए वीडियो पहले से अवेलेबल है चैनल पर, ठीक है। अगला टास्क आपको दे दे रहे हैं, जो काम आपने प्राइस टू अर्निंग रेशियो के साथ किया यानी कि पीई के साथ किया, वही काम आपको पीबी के साथ करना है। टास्क नंबर 21 आपको दिया जा चुका है, उसको आप जा करके देखोगे तो आप समझ जाओगे टास्क नंबर 22 क्या है। हाँ, कुछ लोग बोल रहे थे कि 2002 से 2022 तक 21 डेटा मिल रहा है, क्या करें, तो 21 का भेज दो, बाकी 20 अपने हिसाब से एडजस्ट करो। 2002 से लीजिए, नहीं लेना तो 2003 से लीजिए, 2021 तक ही रहिए अगर 20 डेटा ही आपको लिखना है तो। अपने हिसाब से समझ लिया करो यार, ऐसे छोटी छोटी बातें पूछोगे तो क्या होगा, ठीक है। बाकी कुछ लोगों ने जेन्युइन सवाल भी पूछा है, उनको बस इतना कहूँगा दोस्त, अभी जो आपको टास्क दिया जा रहा है उसको कंप्लीट करिए, हर एक सवाल का जवाब मिलेगा, धीरे धीरे मिलेगा, धीरे धीरे, ठीक है। कर्म करते रहिए, फल की इच्छा भी करिए, लेकिन उस तरीके से नहीं कि अभी दे दो अभी दे दो, वक्त आने पे मिलेगा, थोड़ा इंतज़ार का मज़ा लीजिए। निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स आपको बता दें, उससे पहले बता दें कि जो F I I D I S की तरफ से ट्रेंड बना हुआ है ना, डी I I's खरीद रहे हैं, एफ I I's बेच रहे हैं, उससे अब आपको एक सबक लेना है। सबक ये दोस्त कि मार्केट में सेलर्स और बायर्स हमेशा अवेलेबल होंगे। आपको ये देखना है कि अगर आप एक बायर बने हो, ठीक है, तो आपके पीछे बायर बनने के पीछे लॉजिक क्या है, उस लॉजिक पे आपका कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी है। और ये आएगा बैक टेस्टिंग से। बैक टेस्टिंग किसी टेक्निकल इंडिकेटर, टेक्निकल इंडिकेटर या टेक्निकल सेटअप पे होती है, ये आपको ज़रूर करना है। और जो ये सोचते हैं कि मुझे सब आ गया, मैं तो राजा बन गया, उनको बाज़ार इतनी खराब, मतलब क्या कहें, बहुत तेज़ से खींच के मारती है, क्या कहें, रियल लाइफ में तो गाल लाल हो जाता है ना, लेकिन यहाँ पर क्या लाल होता है वो आपको पता है, मैं बोलूँगा नहीं, नहीं तो वीडियो 18 प्लस हो जाएगी। बहुत बच के, जो मेहनत नहीं करेगा बाज़ार उसे बहुत लात घूंसा मार के भेजती है। प्लीज़ मेहनत कीजिए, प्लीज़। बैक टेस्टिंग नहीं करोगे यार फिर कोई सेंस नहीं बनता। मैं बिना मतलब आपसे चिल्ला चिल्ला के रिक्वेस्ट करता रहता हूँ। बस इतना समझ लीजिए कि मैं अगर 100 लोगों से कहता हूँ ना, 10 ही लोग हैं जो बात मानते हैं। सामने होते तो मैं इन जो 90 लोग बात नहीं मान रहे ना, इनको कूट देता। जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर कूट देने का मतलब अच्छे से मार पीट देना होता है, ठीक है। सोचा कीजिए, थोड़ा सा मेहनत करना चालू कीजिए। ये नहीं कि मेरे पास टेक्निकल सेटअप आ गया, ट्रेडिंग सेटअप मुझे मिल गया तब मैं तो राजा बन जाऊंगा। बिना मेहनत के कुछ नहीं होगा, कुछ भी हो आपके पास।
समझ रहे हैं ना? आपको मशीनों से लड़ाई करनी है, रोबोट्स से। एल्गो ट्रेडिंग चल रही है और फिर भी आपको लगता है कि बिना कुछ किए। उनसे क्या सीखना है? मैंने आपको बताया कि उनके ट्रेंड से ये सीखना है, मार्केट में हमेशा बायर और सेलर अवेलेबल होंगे। एक गिरती हुई बाजार में आपको बाई साइड का ट्रेड मिल सकता है। लगातार बाजार ठीक है नीचे आ रही है, फिर भी डी I Is by कर रहे हैं, कुछ स्कोप उनको दिखाई दे रहा होगा, उनको अपनी लॉजिक पता है। यही मैं कहना चाहता हूँ, आप उनसे सीखो आपकी लॉजिक क्या है। इंट्राडे ट्रेड कर रहे हो या स्विंग ट्रेड कर रहे हो, बाई कर रहे हो या सेल कर रहे हो, लॉजिक क्या है? लॉजिक आएगी बैक टेस्टिंग से, और लॉजिक पे जो कॉन्फिडेंस आना चाहिए वो वहीं से लाना ज़रूरी है। ठीक है, तो अब लेवल्स नोट कर लीजिए। ओपनिंग के संकेत दोस्त बहुत अच्छे हैं, सौ पॉइंट के आसपास, और ये तेज़ी सच में खुशखबरी वाली ही है क्योंकि हम सोलह दो सौ पचास के ऊपर खुलेंगे, अच्छी बात है। सोलह दो सौ इकहत्तर ये रहेगा पहला रेजिस्टेंस लेवल, सोलह तीन सौ तैंतीस ये रहेगा दूसरा रेजिस्टेंस लेवल, सोलह तीन सौ छियानवे ये रहेंगे तीसरे रेजिस्टेंस लेवल के रूप में, ये काम आएगा। ठीक है, ये तीन लेवल्स हो गए रेजिस्टेंस के रूप में। सपोर्ट आएगा सोलह दो सौ, सोलह दो सौ दो है, ये है सपोर्ट एक सौ इक्यावन, सोलह हज़ार अट्ठासी, ये रहेंगे तीन सपोर्ट लेवल्स, ये रहेंगे तीन रेजिस्टेंस लेवल्स। ठीक है, ये हो गए निफ्टी के लेवल्स। निफ्टी बैंक, निफ्टी के, निफ्टी बैंक के लेवल्स नोट कर लीजिए। चौंतीस छः सौ चौदह ये दूसरा रेजिस्टेंस लेवल है, चौंतीस सात सौ इक्यानवे ये तीसरा है, चौंतीस तीन सौ चौंतीस, क्या लिख रहा हूँ, चौंतीस थ्री थ्री फोर ये रहेगा पहला रेजिस्टेंस लेवल। सपोर्ट है एग्जैक्टली चौंतीस हज़ार पे, तैंतीस नौ सौ अट्ठासी, सात सौ बारह, तैंतीस पाँच सौ अट्ठारह, तैंतीस पाँच सौ अट्ठारह, तैंतीस सात सौ बारह, तैंतीस नौ सौ अट्ठासी। ठीक है, तो ये हो गए लेवल्स निफ्टी और बैंक निफ्टी के। इंट्राडे परफॉर्मेंस आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे। ओपनिंग के संकेत अच्छे हैं और अच्छे हैं तो इसका मतलब है कि हम खुलेंगे सोलह ढाई सौ के आसपास, जो कि अच्छा लेवल भी है हमारे लिए। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपसे कहा है कि बाज़ार अब सोलह चार सौ को तोड़ करके ऊपर जानी चाहिए। क्यों जानी चाहिए उसकी लॉजिक जाननी है तो इससे पहले वाली वीडियो देखिएगा। कोई सवाल सुझाव हो तो WHATSAPP NUMBER पे कनेक्ट कीजिएगा। जिनको टास्क नहीं समझ में आया टास्क बाईस, वो कल वाली वीडियो देख लेंगे, फिर से रिपीट कर लेंगे, टास्क इक्कीस उनको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो कोई सवाल सुझाव फिर भी तो चौरानवे बावन अट्ठासी तीस ग्यारह यहाँ पर कांटेक्ट कीजिएगा। अभी मैं आपसे विदा ले रहा हूँ। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, पसंद नहीं आई तो दो बार लाइक कर देना या दो बार डिसलाइक कर देना, सॉरी पसंद नहीं आई तो दो बार डिसलाइक कर देना। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।